हाय फ्रेंड्स, बहुत से मित्रों का ये क्वेश्चन आया है कि लार्ज कैप में भी कोई अंडर वैल्यूड स्टॉक बचा है क्या? सो, दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग दो ऐसे स्टॉक्स के बारे में एनालिसिस करेंगे जो लार्ज कैप के भी हैं और जो अंडर वैल्यूड भी है, यानी जिनमें रिस्क भी कम है और जिनमें पोटेंशियल भी ज्यादा है। तो चलिए देखते हैं वो दोनों कौन से स्टॉक्स हैं और उनमें किस प्रकार का चांस बनता है 2024 और उससे आने वाले आगे के वर्षों में उसमें कैसा रिटर्न आपको मिल सकता है, बिजनेस मॉडल कैसा है और लार्ज कैप में होने की वजह से उनमें कौन सी कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ है। ये सारे आंसर्स आपको इसी एक वीडियो में मिलेंगे, तो वीडियो पूरा देखना है और तभी आपको इसका फायदा होगा, अधूरा नहीं छोड़ना है। मैं शॉर्ट वीडियो रखने की कोशिश करूंगा, वीडियो पूरा देखिए, नया सीखिए और एक समझदार और प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का Sagarnomics. सो दोस्तों ये दो स्टॉक्स जो है वो बड़ी कंपनीज हैं, लार्ज कैप मतलब जो 20,000 करोड़ से ज्यादा की मार्केट कैप को लेकर के चलने वाली कंपनीज है। तो इन दोनों स्टॉक्स के बारे में जानते हैं, लेकिन हाँ वीडियो को सबसे पहले अभी से लाइक कर दीजिए क्योंकि आप ना भूल जाते हो। मैं डेटा दिखाऊंगा आपको, आप में से 80-90% लोग बिना लाइक किए हुए आगे निकल जाते हैं। दोस्तों ये तो गलत बात है। अगर आप चाहते हैं कि मैं पूरी मेहनत करूं और आगे आपके लिए और अच्छे स्टॉक्स लाऊं तो आपको हर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है। ये आप गांठ बांध लीजिए एक तरीके से, आपकी गुरु दक्षिणा है ये मानिए। चलिए तो वीडियो को लाइक करिए दोस्तों और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं वो दोनों स्टॉक्स कौन-कौन से हैं। ठीक है, तो पहला, पहला स्टॉक दोस्तों है आपके स्क्रीन पर, यह है कोरोमंडल इंटरनेशनल लिमिटेड। अब हमने ये स्टॉक क्यों लिया पहले तो ये जानो, फिर हम इस स्टॉक में किस प्रकार के प्रॉफिट पोटेंशियल है ये भी जानते हैं। चलिए तो सबसे पहले हम लोग इसको एनालाइज करते हैं। तो देखिए ये करती क्या है कंपनी। दोस्तों ये जरूरी है कि हमें पता तो हो कि कंपनी कर-, करती क्या है। बहुत सारे दोस्त तो ऐसे हैं जो कि जानते भी नहीं है कंपनी के बारे में और तुरंत किसी ने बोला फटाक से पैसे इन्वेस्ट कर देते हैं। अरे भैया ऐसा मत करो, पहले अपना फाइनेंशियल कंट्रोल अपने पास रखो, सुनो सबकी करो खुद की। ठीक है, चलिए so Coromandel International Limited is one of the India's leading agri solution provider. खेती से के जो सॉल्यूशन होते हैं ना एग्रीकल्चर के, it offers diverse range of products and services across the farming value chain, specializes in fertilizers, crop protein, biopesticide, special in nutrients, organic fertilizers etcetera. मतलब आप ये देखिए कि जो खेती में काम आने वाले दोस्तों जितनी भी चीजें हैं उन सब के अंदर जो जैसे खेती में कीड़े लग जाते हैं, छोटे मोटे जो पेस्टिसाइड्स के इश्यूज हैं, फर्टिलाइजर जो होता है, खाद चाहिए होती है, उर्वरक जो चाहिए होता है, उस सब का जो खेती से संबंधित जितने भी सॉल्यूशंस होते हैं, ये कंपनी प्रोवाइड करती है। तो इसका मतलब ये एग्रीकल्चर की ग्रोथ पर डिपेंडेंट है। अब देखिए एक चीज ना हमेशा ध्यान रखिए, ये इंडस्ट्रीज ना आपस में कनेक्टेड है और ये ध्यान रखिए कि जो मेन बिजनेस जब चलता है तो सब्सिडरी बिजनेस अपने आप चलता है, वो भी लगभग टू एक्स से या थ्री एक्स से डिपेंडिंग ऑन इंडस्ट्री। एग्जाम्पल, यदि रियल एस्टेट चलेगा यानी लैंड और प्रॉपर्टीज की खरीद फरोख्त होगी तो सिरामिक टाइल्स का भी बिजनेस बढ़ेगा, इलेक्ट्रिक वायर्स का भी बिजनेस बढ़ेगा, सैनिटरी वेयर का भी बिजनेस बढ़ेगा, सीमेंट का बिजनेस भी बढ़ेगा और जो इंटीरियर डेकोरेशन वाले काम करने वाली कंपनी है उनका भी बढ़ेगा। इसी तरह से यदि खेती पे ध्यान ज्यादा होगा, अगर मोदी जी प्रधानमंत्री जी ये कहते हैं मोर क्रॉप पर ड्रॉप, यानी हर बूंद से ज्यादा खेती ज्यादा उपज, तो इन that case खेती बढ़ाने की कोशिश गवर्नमेंट की रहेगी। तो जब एग्रीकल्चर बढ़ेगी तो कोरोमंडल जैसी कंपनी उससे ज्यादा तेजी से बढ़ेगी। तो ये एक सिंपल लॉजिक है जिसका आपको पता होना चाहिए। चलिए अभी हम नंबर्स पे चलते हैं। तो कंपनी के बैकग्राउंड के बारे में आपको पता पड़ ही गया। देखिए 33,000 करोड़ की ये मार्केट कैप है और हमारे बहुत सारे मित्रों की डिमांड की वजह से मुझे इस वीडियो को शॉर्ट और टू द पॉइंट रखना जरूरी है, क्योंकि सब कहते हैं वीडियो छोटा बनाओ। चलिए तो मैं कुछ चीजें छूट भी सकती है तो उसके लिए मैं एडवांस में माफी चाहता हूं, लेकिन कोशिश करूंगा मैक्सिमम जो कवर कर सकूं। सो 33,000 करोड़ की मार्केट कैप है दोस्तों, तो साफ तौर पे लार्ज कैप है कंपनी। 1143 की मार्केट ये स्टॉक प्राइस है जो एक रुपए की फेस वैल्यू पर थोड़ा सा ज्यादा है, लेकिन फिर भी हमें बिजनेस मॉडल को देखना जरूरी है। सो, अब हम देखें कि डिविडेंड कंपनी कितना दे रही है, 1.06% यील्ड है और डिविडेंड का परसेंटेज साढ़े साढ़े सत्रह percent, seventeen point five, which is good. सौ रुपए कमाती है, सत्रह पॉइंट पांच रुपए आपको दे देती है एज ए डिविडेंड। अट्ठाईस परसेंट की रिटर्न ऑन इक्विटी है, 28%, which is phenomenally phenomenally good. ये रियली गुड है। जब कोई चीज 25% से ऊपर ग्रो करती है ना दोस्तों, तो आप मान करके चलिए उस पैसे को डबल करने में कितना कम टाइम लगता है, करीब करीब आप मान करके चलिए 3 साल से भी कम। So this is how you calculate it, क्योंकि आप हमेशा ना रूल ऑफ 72 से कैलकुलेट करते हो, 72 divided by the rate of interest या आरओआई। तो अगर 28 ले लेते हैं नीचे तो आप मान करके चलिए करीब 3 से भी नीचे हो गया, ठीक है। चलिए आगे देखें तो कंपनी की सेल्स ग्रोथ 21% और profit is 23%, which is even better. पायोस की स्कोर सेटिस्फैक्टरी है। ग्राहम नंबर 638 है, उसके मुकाबले में थोड़ा सा हल्की सी प्राइस ही लग रही है, बट अगर आप इंडस्ट्री की प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखें 25, 25, उसके मुकाबले में stock is undervalued. So you can simply say that this company is on most of the parameters undervalued. एक और चीज सपोर्ट करती है इसको, वो है पैग रेशियो। तो ये PEG ratio is again 0.8 which is less than 1। So company क्या है दोस्तों, अंडर वैल्यूड साफ तौर पे, ठीक है। नंबर्स पे और नजर डालें तो देखिए सेल्स ग्रोथ और इनको देख लेते हैं कि 10 साल में दोस्तों सेल्स की ग्रोथ जो है उस 13% थी, प्रॉफिट बढ़ा है 17%, दैट इज गुड। और हालांकि रिसेंटली थोड़े नंबर चेंज हुए हैं, बट, आ, हम सीधे शेयर होल्डिंग पे जाते हैं। तो देखिए एफ आई आईज का क्या रुख है, एफ आई आईज ने 7% पकड़ा हुआ है, आज तक ही नहीं छोड़ा। डी आई आईज 20% लेके बैठे हुए हैं, आज तक नहीं छोड़ा <laughs> मतलब छोड़ना ही नहीं चाहते, कुछ तो है कंपनी में दम। प्रमोटर्स के पास में 57% है और बाकी छोटा मोटा 10-15% पब्लिक के पास, आपके हमारे जैसे दोस्तों लोगों के पास में है। बट कुल मिलाकर के कहने का मतलब यह है कि दोस्तों कंपनी में कहीं ना कहीं फंडामेंटल स्ट्रेंथ है, इसलिए दोनों ही एफ I Is, D I Is अपना स्टेक जो 3 साल पहले था वो बना के रखे हुए हैं। नंबर्स पे नजर डालें तो यहां देखिए स्क्रीन पर आप देख रहे हैं दोस्तों, एक सेकेंड ना, हाँ, तो यहां पर दोस्तों आप देखेंगे कि ये एक रैली चली थी इसमें 2023 में, और 2023 में मूविंग एवरेजेस ने क्रॉसओवर दिया था, उसके बाद ये कंटिन्यू रैली चली, फिर मूविंग एवरेज ने दोबारा से डबल क्रॉसओवर दिया, फिर चली, फिर उसके बाद में ये करीब करीब 24 के स्टार्ट में इसमें मूविंग एवरेज क्रॉस हुए आपके इससे कैंडल स्टिक से ऊपर, तो यहां पर एक नीचे स्टॉक प्राइस का मूवमेंट हुआ। पर दोस्तों ये बहुत इंटरेस्टिंग है, this is very interesting space, जहां मूविंग एवरेजेस आप इसमें देख सकते हैं कि कैंडल स्टिक्स के नीचे क्लोज क्रॉस हो रहे हैं, and that's a bullish sign. साफ तौर पर दोस्तों ये बुलिश साइन है, ये बिल्कुल बुलिश है, ये टेक्स्ट बुक बुलिश साइन है। इसका मतलब ये कंपनी अप ट्रेंड में आपको नजर आने के पूरे पूरे चांसेस रखती है दोस्तों। हालांकि कोई गारंटी नहीं होती है, बट ये मान करके चलिए कि ये मूविंग एवरेज अगर क्रॉस ओवर हुए हैं और ये तीन कैंडल स्टिक ग्रीन साफ तौर पर अप ट्रेंड में है दोस्तों कंपनी ये है, और वॉल्यूम भी इस चीज को सपोर्ट करता हुआ नजर आ रहा है। हाँ, लेकिन ये कितना, ये short term moving average, short term आपका जो बुल मूवमेंट रहेगा, मिड टर्म रहेगा, ये आने वाले समय के रिजल्ट्स पर डिपेंड करेगा। चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं दोस्तों हमारा जो दूसरा स्टॉक है वो क्या है, उसके बारे में बात करते हैं। सो दूसरा स्टॉक दोस्तों वो है आपका जेएसडब्ल्यू स्टील। आपके स्क्रीन पर ये रहा। यहां पर दोस्तों आप देख सकते हो कि ये 2,13,000 करोड़ रुपए की कंपनी है, तो अपने आप में बहुत बड़ी लार्ज कैप कंपनी है। और क्योंकि दोस्तों अभी इस कंपनी में जिंदल ग्रुप में पूरे में ही रेवोल्यूशनरी चेंजेस आ रहे हैं, और आपने देखा हो तो ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में भी बहुत, बहुत एग्रेसिवली काम कर रहे हैं। सो कंपनी का ये मान करके चलिए कि कहीं ना कहीं एक फोकस है अपने बिजनेस को बढ़ाने का, अपने सारे सेगमेंट्स को ग्रो करने का। 872 रुपीज की प्राइस पर कंपनी ये ट्रेड कर रही है। आ, एक सेकेंड ना दोस्तों, हाँ, करंट प्राइस 872 है, हाईएस्ट 896, तो लगभग हाईएस्ट के आसपास ही है। डिविडेंड हमेशा देती है जिंदल ग्रुप की कंपनीज और 8% के आसपास डिविडेंड, ये 24 डिविडेंड यील्ड है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 8 है, जबकि रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो 5.6 है। तो यानी कि पिछले कुछ समय में ना इक्विटी ने इतना अच्छा ग्रो नहीं किया जितना रिटर्न ऑन इक्विटी ने जितना कि कर सकती थी, बट आने वाले समय में जो इन्वेस्टमेंट ये कर रहे हैं उससे ऐसे मौके साफ तौर पे बनते हैं। सेल्स ग्रोथ दोस्तों 18% और प्रॉफिट ग्रोथ जो है ना माइनस टेन परसेंट रही है। देखो ऐसी होती है अंडर वैल्यूड कंपनी, इनको कहते हैं, आप क्या कहते हैं इनको, इनको कहते हैं धूल का फूल। आपने नाम सुना है ना, धूल के फूल, यानी कि धूल जमी हुई है फूल के ऊपर, जिस दिन धूल हटेगी फूल खिल करके सामने आएगा। सो, अब वो कब आएगा ये तो कोई नहीं कह सकता, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि कंपनी अंडर वैल्यूड कैसे होती है, वो ऐसी होती है। चलिए उसके बाद पायोस की स्कोर भी कंफर्टेबल रेंज में है। पेग रेशियो निगेटिव, क्यों? क्योंकि जब अर्निंग ही निगेटिव है यानी लॉस मेकिंग सिचुएशन चल रही है, इसलिए यहां पर एक निगेटिविटी आपको दिख रही है। सो दोस्तों इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि कंपनी में थोड़ी बहुत रिस्क तो है, क्योंकि थोड़ा प्रॉफिट डिक्लाइन है, थोड़े लॉसेज हुए हैं, बट आने वाले दिनों में जो बिजनेस स्ट्रेटेजी लेके चल रहे हैं उससे प्रॉफिट भी हो सकते हैं। चलिए ये उन्नीस के आसपास का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है, विच इज कंफर्टेबल. अब हम देखते हैं कि क्या F I Is, D I Is ने इसके लॉसेस के बाद में कुछ जो रिसेंट लॉसेस हुए हैं पिछले 3 साल में, 5 साल में, उससे उन्होंने क्या अपनी कोई पोजीशन हल्की की है, जरा देखते हैं। अब देखो एक तरफ कंपनी के लॉसेस हो रहे हैं, दूसरी तरफ कंपनी 44% तो ओनर्स के पास ही पड़ा हुआ है शेयर होल्डिंग, और फॉरेन इन्वेस्टर्स ने 12% से बढ़ा करके 26% कर दी है। अब भैया ये बताओ आप, या तो फॉरेन इन्वेस्टर्स जो है ना उनको कुछ समझदारी है नहीं, या तो वो ऐसे कहते हैं ना अंधेरे में तीर चला रहे हैं, या क्यों? क्योंकि कंपनी तो लॉस शो कर रही है, फिर वो लॉस वाली कंपनी में कोई 12% से बढ़ा के 26% क्यों करेगा अपनी होल्डिंग, आप ही बताइए। या फिर दूसरा रीजन क्या हो सकता है कि कुछ कंपनी में ऐसा हिडन है जो चल रहा है अंदर, जिसके बारे में फॉरेनर्स को पता है, लेकिन आम पब्लिक तक वो बात पहुंची नहीं है, और जब तक पहुंचेगी तब तक फॉरेनर्स इसको खरीद खरीद करके इसको स्टॉक को महंगा कर देंगे, तब बाकी की पब्लिक लेगी और फिर उनको महंगा स्टॉक मिलेगा, फिर कहेंगे इसमें तो पैसा नहीं बनता। This is how the psychology of the market works my friends. चलिए तो अभी हम बात करते हैं कि आपने ये देख लिया कि इसमें एफ I Is ने अपनी पोजीशन को बना के डबल कर दिया है, D I Is seven percent से नाइन परसेंट पे। तो साफ तौर पे दोस्तों जे एस डब्ल्यू जो है वो स्टील्स एक अच्छा खासा अंडर वैल्यूड और एक पोटेंशियल कंपनी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब हम चलते हैं इसके टेक्निकल्स पे। यहां आप देख सकते हैं टेक्निकल्स में कि काफी समय से अंडर परफॉर्म कर रही है कंपनी, काफी समय से, ठीक है। तो यहां देखिए ये ये अगर ध्यान दें आप तो ये एक प्राइस चैनल में चल रही थी, एक रेंज बाउंड मूवमेंट था, लेकिन अभी यहां पर जाकर के इसने बहुत बड़ी कैंडल स्टिक बनाई है और 871 को क्रॉस कर गई है। दोस्तों अगर ये इस डॉटेड लाइन से 871 से ऊपर अगर ये सस्टेन कर गई तो फिर ये मान करके चलिए आपको ये पकड़ में आएगी करीब करीब 1100 से ऊपर, यानी 1150 के आसपास की आपको प्राइस देखने को मिल सकती है। नीचे जाने के चांसेस कम है, बट इन केस अगर नीचे जाती तो डाउन साइड इसकी 750 है। 750 के आसपास इसको ये स्टॉक को आपको पिक करने का मौका मिल जाए, then it is your choice. But मैं आपको ये कह रहा हूं कि यहां से अपसाइड मूवमेंट काफी अच्छा आने के चांसेस हैं। देखिए ये जो रेजिस्टेंस तोड़ा है ना इसने, इस, इसने इसके बाद ये देखिए करीब करीब ये यहां से बाउंस बैक हो सकती है, देयर इज अ चांस। तो अगर ये सस्टेन करके 859, सॉरी 900 के लेवल के आसपास रहती है तो फिर आप मान करके चलिए कि ये 1150, 1200 आराम से टच करने के चांसेस हैं। सो दोस्तों ये एक अंदाजा है और ये एक Technical Analysis है, इसको कोई गारंटी मत मानिएगा। और मैं आपको एक छोटा सा डिस्क्लेमर दे दूं, it's an educational video where I want you to understand the stock market nitty-gritties and then take your decision by upskilling yourself. मतलब आप सोच के समझ के वीडियो को देख के जानकारी लेके अपना एनालिसिस करके फिर आप अपना डिसीजन लीजिए। मेरी तरफ से कोई बाइंग और सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। सो, दोस्तों ये एक शॉर्ट एंड स्वीट एनालिसिस रखा है मैंने, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि इन दोनों कंपनीज में कितनी अंडर वैल्यूड है ये और कितना पोटेंशियल है। लार्ज कैप की होते हुए भी अंडर वैल्यूड कंपनीज है। So now you can understand कि इनमें आपको क्या पोटेंशियल नजर आता है। चलिए दोस्तों आपने वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, वीडियो के दो काम करने हैं दोस्तों, वीडियो लाइक नहीं किया ना अभी तक, नहीं किया ना, अभी डांट भी पड़ेगी थोड़ी सी। वीडियो लाइक करिए सबसे पहले और शेयर करिए। क्यों नहीं करते हो आप लोग? जब मैं अपना सारे काम काज छोड़ के आपकी सेवा में लगा हुआ हूं और ये यूट्यूब चैनल से ना कुछ फायदा नहीं होता। आपको सोच रहे हैं यहां पर कोई पता नहीं कौन सा बहुत बड़ा होगा, कुछ नहीं। मैं, मैं अपनी मौत से पहले कुछ अच्छा जो मैंने सीखा है वो पब्लिक को दे के जाना चाहता हूं। किसी को लेना हो तो ले लीजिए, लेकिन आपको मुझे सपोर्ट करना पड़ेगा, हर वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, हर वीडियो को शेयर करना पड़ेगा, वरना हमारी बात बिगड़ जाएगी। आई एम रियली सॉरी दोस्तों, मैं किसी को बुरा लगा हो, I I I really sorry for that, but आपको ये काम करना जरूर है, लाइक और शेयर करना है अगर आपको मेरी दोस्ती निभानी है तो। चलिए दोस्तों अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं। हाँ, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काई की देरी, अभी सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन करिए और अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं। तब तक के लिए take care, make a lot of profit, stay alert and कोई भी छोटे स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले उसका एनालिसिस जरूर करिए, किया कीजिएगा। Don't park your too much of money in unknown stocks. ठीक है दोस्तों, so stay blessed, thank you so much, take care, जय हिंद।